और आगे की जो रणनीति होगी, आगे की जो कार्यक्रम है, है ना, उसमें इसको फॉलो करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। जिंदगी मिली है एक बार, जिंदगी मिली है एक बार, तुझे करना है उससे प्यार। मौका ये एक नहीं, मौके मिलेंगे सौ बार। कर तू मेहनत पूरी लगन से, फल की अभी परवाह ना कर। होगा भला उसमें छिपा, मां बाप की दुआ पर यकीन कर। उड़ान भर उड़ने को तू, ध्यान न दे पर कट जाने पर। उड़ान भर उड़ने को तू, ध्यान न दे पर कट जाने पर। अच्छा करोगे अच्छा मिलेगा, दुनिया की तू परवाह ना कर। तो एक बार इसको पूरी तरीके से सुन के समझने की भी कोशिश करिएगा। इसमें बहुत ही एक्सपीरियंस, अनुभव, तजुर्बा, ये सारा कुछ है इसमें। जिंदगी मिली है एक बार, तुझे करना उससे प्यार। ये जो जिंदगी मिली है वो एक बार ही मिली है, तुम्हें इससे प्यार करना है। दूसरी जिंदगी मिलेगी भी तो पहली जिंदगी का तुम्हें अनुभव याद नहीं रहेगा, ये दोबारा मिलना नहीं है। जिंदगी मिली है एक बार, तुझे करना है उससे प्यार। जिंदगी मिली है एक बार, तुझे करना है उससे प्यार। मौके ये एक नहीं, मौके मिलेंगे सौ बार। तुम्हें अभी इस उम्र में ये सबसे बड़ा हेडल लगता है, सबसे बड़ा चैलेंज लगता है, लेकिन लाइफ में आगे बढ़ोगे, अलग तरह के एक्साइटमेंट, अलग तरह के बहुत सारे अनुभव भी आपके लाइफ में आएंगे, अलग तरह के चैलेंजेस भी आएंगे। ये अंतिम लड़ाई नहीं है, ये आखिरी लड़ाई नहीं है, लड़ाई बहुत होगा और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट लड़ाई है। और वो जो इंपॉर्टेंस, वो जो आप अनुभव करेंगे आगे के जीवन में, आगे जो कुछ आपको मिलने वाला है, वो सब इस लड़ाई के जीत और हार पे भी निर्भर नहीं करता, वो मिलेगा। और ये जिंदगी माया जाल है भाई, इसमें सिर्फ खुश रहना ही अल्टीमेट सॉल्यूशन है। नहीं तो अंबानी साहब भी बिजनेस के लिए उतने ही परेशान हैं जितना एक मजदूर अपने काम मिलने पे परेशान है, या कोई किसान अपने खेती के फसल के लिए परेशान है, कोई टीचर अपने क्लास के शेड्यूल के लिए परेशान है, कोई दुकानदार अपने माल बेचने बेचने के लिए परेशान है, कोई टिकट काउंटर पे बैठने वाला, ऑफिस जाने वाला इंसान अपने ऑफिस के टाइमिंग के लिए परेशान है। तो जीवन में सुख और दुख सबके लाइफ में है। पता है, कुछ मिल जाने से या कुछ छूट जाने से क्षणिक दुख होता है, बाद में आदत पड़ जाता है, बाद में आदत पड़ जाता है। सही बात बताता हूं, बाद में आदत पड़ जाता है। जिंदगी मिली है एक बार, तुझे करना है उससे प्यार। मौका ये एक नहीं, मौके मिलेंगे सौ बार। कर तू मेहनत पूरी लगन से, फल की अभी परवाह ना कर। भाई मेहनत करो, फल की परवाह करोगे उससे फल नहीं मिलेगा। तुम्हें पता है रिजल्ट किस चीज से मिलने वाला है? रिजल्ट मिलने वाला है जो तुम मेहनत कर रहे हो उससे। तुम कितना चिंता कर रहे हो मेहनत की, उससे रिजल्ट नहीं मिलेगा। और अगर आपको डिमोटिवेशन आ रहा है, आपको दिक्कत आ रही है प्रिपरेशन करने में, आप परेशान हो रहे हो अपने सिलेबस के रिवीजन के बारे में, तो आप लकी हो, आप कोशिश कर रहे हो। नहीं तो सेवेंटी परसेंट जनता तो कर ही नहीं रही है।
बीस लाख फॉर्म भरने में से चार लाख ही कॉम्पिटिटर होते हैं। तो आप रेगुलर कर, क्लास कर रहे हो, रेगुलर पढ़ाई कर रहे हो, रेगुलर मेहनत कर रहे हो, तो इन सब चीजों से बहुत फर्क पड़ता है। तो आप लकी हैं कि ये सब कर रहे हैं और आपको इन सब चीजों का सामना करना पड़ रहा है, और जो जीत का सफर है <coughs> बिना इन सब चीजों से नहीं मिलता। डर लगना, रिवीजन की चिंता होना, परेशान होना, ये तो पार्ट ऑफ प्रिपरेशन है। ये हो रहा है तो इसको जाके दस लोगों के बताने से कुछ नहीं होगा। यूट्यूब पे जाके कमेंट करने से नहीं होगा कि मुझे डर लग रहा है। मुझे डर लग रहा है तो पार्ट ऑफ प्रिपरेशन लगना चाहिए, और डर लगेगा इसका मतलब है कि आप प्रिपरेशन कर रहे हो तभी तो डर लग रहा है। कोई मेहनत ही नहीं कर रहा उसको डर लगने का कोई लॉजिक नहीं है। अगर उसको लग भी रहा है तो उसको चार डंडा मारना चाहिए। ध्यान से सुनिएगा, जिंदगी मिली है एक बार, तुझे करना है उससे प्यार, मौके ये एक नहीं मौका मिलेगा सौ बार। कर तू मेहनत पूरी लगन से, फल की अभी परवाह ना कर, होगा भला उसमें छिपा, मां बाप की दुआ पर यकीन कर। उड़ान भर उड़ने को तू, उड़ान भर उड़ने को तू, ध्यान न दे पर कट जाने पर, अच्छा करोगे अच्छा मिलेगा, दुनिया की तू परवाह ना कर। ये एक बच्चे ने भेजा था जिनका नाम है Saima writer. Thank you so much.